गुड मॉनिंग आईज आज है 21 जुलाय और यह है हमारा डे 5 ओफ 100 डेज ओफ व्लोगिंग चैलेंज तो स्वागत था आप सपीका एक और नए व्लोग में अभी बज रहे हैं सवा आठ सुबह के और मेरा दिन शुरू हो जाता है सुबह के साड़े 5 क्योंकि हमें करनी होती ह वीडियो एटिंग कम्प्लीट होने के बाद हमने रिकोर्डिंग शुरू करी है तो व्लोग आ गया है तो आप लोग जाके देख सकते हो और आज सुबह का मोसम उठते ही भोजादा खरा है सुबह से भोजादा बारिश हो रही है मैं आपको दिखाता हूँ कैसा लग रहा ह और हमें जाना है जिम तो इस बारिश में कैसे जाएं समझ नहीं आ रहा चट पे बीदे को पानी भर गया है पर हम रुकेंगे नहीं हमें फिट होना ही है तो हम जाएंगे कुछ ना कुछ करके चाहिए चाता लेके या जैसे भी गाड़ी तक बस पहुँचना है उसके बाद हम निकलेंगे मत एक ही इशू है कि यहां फे पानी भर जाता है मतलब सॉसाइटी में बहुत से भार भी पानी भरота मिलेगा तो यहीं ठोड़ा सा कंसान है कि पानी के अंदर से निकल के जाना होगा और गाड़ी हमारी चोटी है तो पानी में कहीं बंदना ओंगा है फिर भी कि हम हार नहीं मानेंगे हम जाएंगे यह देखो कितनी तेज बारिश आ रहे हैं चलो जाने की त्यारी करते हैं तो गाइज हम जा रहे हैं अभी जिम और वो भी हम जार अपने स्लिपर्स में ही जूते हमने आथ में ले लिये हैं क्योंकि रास्ते में जो है पानी भरावा भी में चेक करके आया था तो हमें पहले ऐसे ही जाना पड़ेगा और जिम जाके हम अपने शूज पहनेंगे तब तक हम ऐसे ही भीटते हो जाएंगे और कि देखोगा इस कितना पानी प्रावगा इसी चीज के लिए में शूज पहन के नहीं आया है कि अपना लोवर भी थोड़ा उपर करना पड़ेगा और नहीं भीग जाएगा है तो गया हम पूरे भीग चुके हैं बट कोई बात नहीं हम सूप जाएंगे थोड़ी देर में हमारे शूज जो है वह नहीं गीले हुए उन्में पानी नहीं गया है वही हमारा में जो मकसद था वह कंप्लीट हो आए मतलब हमारा चैलेंज वन कंप्लीट होया है फाइनली अब जया चैलें से दो-ब्ват में जाने के एक प्लाइज़ा आगा मिलेगा बहु जाड़ा बहुत आ तो समझ नहीं आ रहा मादेव कियो घू घुखतो पर क्या क्या अतक मचा रखा है कि इतनी ज्यादा बारिश करियो कि चल जबते हैं जिम के लिए तो गाईज देखो कितना ज़्यादा पानी बह रहा हूँ अब इतने ज़्यादा पानी में से निकाल कहा हूँ कि गाड़ी के टायर ओल्मोस्ट डूब गए ते नीचे पानी में और अभी भी आसा ही चैलेंज है तो जल्दी से निकालता हूँ यह परना गाड़ी बंद हो सकत और नहीं पता हम कैसे निकले हैं और पानी बहुत जादा था मतलब गाड़ी बीचे बंद भी हो सकती थी बट हमने हमें पॉंचना था तो पॉंचना था तो हमने लगाई फस्ट गेर में और स्पीड से निकाल दी ना इधर देखा ना उधर देखा और ऐसे ही आगे सामने अभॉंण अले जामने फेल गाडी थी वह सेम भी रही थी इक वेगनार यह और इतनी स्पीड से आई कि वह इतना पानी हुडा रही थी कि मैंने थोड़ा शी शीशा डाउन कियो दो पानी ऑंधर आया तो पर मैने वह नहीं किया मैंने थोड़ा अवोईड किया कि जो होगा challenge 3 भर जाने का मतलब बारिश तब तक रुख जाएगी तो थोड़ा पानी नॉर्मल हो जाएगा थोड़ा उतर जाएगा बड़ अगर ऐसे continuous होती रही तो हम पता नहीं घर पहुंच पाएंगे कि नहीं पहुंच पाएंगे आज मतलब जब तक बारिश नहीं रुखती तो सब बारिश पी डिपेंड करता है तो यह इस जगे का चलो देखते हैं इससे भी डील करेंगे अभी चलते हैं जिम आज हमारा है पुश वक आउट तो हम लगाने वाले हाथ, चेस्ट, ट्राइशेप्स, एंड शोल्डर झालो तो हम आज हमारा है आज हमाने वाले हैं जार लाईशेप्स, एंड आष प्योन करत रहते हैं अज़ दो फट्यों करते हैं आज हैं लो बार स्वार नहीं प्रस्स, एम मतलब तो जढ़ फ़्या हैं आज हैं ज़ल गुश बार बार्लों एवर श्राः All I am, I'm just dead This time, I follow the thoughts that are mine I'm leaving you and now I know You will miss me when I'm gone You will miss me when I'm You will miss me when I'm coming You will miss me when I'm coming Guys, the rain is still happening Continuously, and you can see Look, there is water filled in society Everything is so difficult Because the seed plant is not set up Because the seed plant is not set up That's why the seed plant is coming So everyone is facing the problem Look at this, the parking lot is falling But our car is safe We are wearing slippers, we are going to get out So guys, we did not shoot any work out Because there is a little timing issue And I will leave my car too Because if our challenge is 3 If we don't complete it At the time, my meeting is Stand up call At 11 am It will remain Now it is about 10.30 So we have to reach home To reach the distance So we have to reach the distance So we have to reach the distance The road we have to reach The road we have to reach There is a lot of water Look at how a child is moving There is a lot of water Now what do we have to do Now what will we have to do Look, the cars are coming Right Now we will go into the water और पी में या रूद जाना है है यह मेरण रओट का आल जा गाइज जाम लग गया है लगता है कोई गारी फस्च गई है तरबोछ जा दा हमाँ लेफट में और यह उपर जो हरा तो हमें फ्लाइवेर जा रहा तो हम आपोлы के नीचे से जाना है अब को यह पता maintenant पूरा उपर तक पानी आ गया है गाइज ये डेड़ लोग सिचुएशन हो गया है सब एसे अड़के खड़े हो गया है बस क्या ही बता है हम मिर को इधर ही मुड़ना है और मैं नहीं मुड़ पा रहा हूं क्योंकि कोई आगे सरक ही नहीं रहा है सो गाइज हम घर पहुंच गए थे उस इतने भेंकर जाम से निकल के बस दस मिनट पहले अपनी स्टेंड़ अप से तो हमने आके अपनी जोइन कर ली थी टाइम से और उसके बाद अभी मैं उससे प्रिवा हूं और अभी हम कुछ थोड़ा बोद खाएंगे और मतलब यार लोगों को ना बिल्कुल गाड़ी वाड़ी चलानी आती नहीं है ऐसे मतलब डेड़ लोग सिचुएशन ना एक कोई एक बेकार ड्राइवर होता है जिसकी वज़े से वो गाड़ी पीच में फसागी खड़ा हो जाता है जिससे ना लोग इधर जा पाते ना अधर जा पाते हैं तो यह चीज जो है ना अपने इंडिया में बहुत ही बेकार है मतलब अंडरस्टेंडिंग तो ही नी सब को बस पहले निकलना है सब को पहले जाना है उस चक्कर में आप और जादर लेट हो तो बहुत ही बेखुफ लोग है पर कुछ निहीं कर सकते ठीक है जैसा भी है अफ्यू आवर्स लेटर सो गाइज अभी-अभी मैं ओफिस का काम करके हटा हूं अभी पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है कुछ देर के लिए और बैठना पड़ेगा बट काफी टाइम से बैठा वाहूं तो सोच रहा हूं कि थोड़ीजर वोग कर रहा हूं म तो मैं ट्राय करता हूं कि वोग करने का टाइम मिल जाया बीच में और आज हमने काडियो भी नहीं करी थी क्योंकि आप लोगो को पता है बारिस का मौसम था और मैं टाइम से घर नहीं पहुछ पाता इसलिए मतलब मैं यही सोचा कि जो काडियो में सुबह नहीं कर पाया उ जो हमारा आज का पूरा करने के लिए तो वही है जल्दी से चलते हैं और सबसे पहले थोड़ा सब वोग करते हैं तो गाइस मोसम बहुत अच्छा हो रखा है वोग करने के लिए मतलब ऐसा मोसम सारा साल रहे तो मजा आ जाए बस बारिश नहीं होनी चीए बारिश से हमें बारिश से मतलब ऐसे को इस प्रप्रोब्लम यह जाता है कि कोई भी मतलब हर जग पानी भर जाता है की च्छड़ हो जाता है जिसके वज़ेसे बहुत प्रप्रोब्लम सफर करने पड़ती है सबको कपड़े-गंदे होते हैं और ट्राफिक रुग ग गर्टा जाता है लाइ कि यहां होता है कि अगर पानी बारिश आएगी और पानी होगा सडकों पे तो किसी को मतलब इलेक्ट्रिक करेंट ना लग जाए उस पोल की वज़े से तो वह सही करते हैं यह चीज तो बट अस्तिल लोगों को सफर्तों करना ही पड़ता है मतलब कुछ ऐसा सिस्टम होना जिसके वाज़े से मतलब यह सब प्रोब्लम्स भी ना हो और को इलेक्षिटी पाउर कट भी ना लगे और सब कुछ अच्छा अच्छा हो जाएगा तो फिर जिंदगी में लाइक कुछ फन रहेगा ही नहीं तो चलो यह तो जीवन का सार है यह सब चलता रहता है अभी क्योंकि यहां पास में ही ना चंदिगड का एरपोर्ट है तो आई थिंग और पीछे जो है आर्मी का बेस भी है क्योंकि मैं जो भी सोसाइटी देखने गया हुआ था तो मिरको वहां के ब्रोकर ने बताया था कि यहां पीछे आर्मी का एरिया है तो आई थिंग वहीं पे कर जा रहें और एक और आगया गाइस कर दो तो गई वोक करके आ तब तक तक सारा भी आगी थी ऑफिस से और यह देखो जब घर पे आते हैं मतलब मैं वोक कर आया हूं और इसने शारी मेहनद खराब करने का प्लान बना रखा और युको परांठे खिला रही है और पनीर के तो साथ में प्रोटिन भी देरी है और साथ में फैट भी ज्रूरी देखो गाईज देखने में तो बोहुत बड़िया लग रहा है अग्या खाने में फोकेस को देखना बाद में इसको पर तक है करो चलो गाइज खाते हैं चल्दी से सो गाइस डिनर भी कर लिया है हमने और बाकी के हमारे जितने भी काम थे आज के वो भी निप्टा लिये हैं तो अभी हम जा रहे हैं सोने आज के लिए इतना ही प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब और कमेंट करके बताना कि आपको कौन सा पार्ट इस वीडियो में या इस पूरे व्लोग में क्या अच्छा लगा तो आज के लिए इतना ही रखते हैं टाटा बाई बाई